है हमें जो आपके मन की बात में बताता है जो आप लोगों ने किया कि नाली में लगा करके मिट्टी लगाएंगे वरना पोधा गिर जाएगा अभी इस पोधे को अगर हम देखें दोनों को या पूरे खेत के प्लोट को देखें तो इसकी उम्र हमने यहीं पिता दी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नव, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चाउदा पहुंगा भी आ गया चाउदा पत्तों में और हम जो आपकी गठान में जो देख रहा हूं वो नरियल साइज किये साइज बढ़ा है उसका है है ना आलरेडी वो दस से पंदरा प और जवानी हमने उसको मट्टी लगाने में ही कर ली अब इसका भुडापा चालू होगा फ्लावरिंग देने तक और हम इससे कामना करेंगे कि यह एक्सपोर्ट क्वालिटी बने तो नहीं बनेगा यह मदर डेरी में जाए तो नहीं जाएगा यह जाएगा फिर डोमेस्ट कर सकें जेशल टीशू का पोधा हम बेड़ पे लगाते हैं या बराबर में लगाते हैं वैसे कंद को भी आप वैसे ही करो बेड़ पे लगाना जिसमें आपकी जो मिट्टी दीख रही है यह मध्यम मिट्टी में आती है काली और पीली के बीच में थोड़ा सा मुझे दिख आ रही है कि मैं पूरा पहले भीगो दूँ फिर मिट्टी लगाऊ नि तो वह कड़क चीज लगेगी निए पोधे को नुक्सान देगी तो मतलब आपके खेत में पीएज भी बड़ा हुआ है और यह जो पानी आपका आ रहा है यह सफेज साल्ट लेके आ रहा है कितना गहर क्या आएगी हमने जो प्रैक्टिस करिए आप लोगों ने कि नाली बना करके पोधा लगाया अगर इसका साइन साम समझेंगे कि अब बहुत गहरा कार दिया है इतना जाना नहीं होना है इतना नहीं होना अभी यह कितना हुआ चेंच तो गड़ा हुआ है ठीक है इसकी भोजन लेने वाली जो रूट है अभी इसको ध्यान से देखो यह उपर आ रही है नीचे जाना चाहिए इसने पकड़ने के लिए यह मिट्टी लगने की वज़े से उपर आरे अब यह चैंच है और इसके बाद में इस मिट्टी को हम और लगाने की बात कर रहे जेचरदस हो जाना नहीं होगा कुछ भी बड़ेगा और साइड में कर्टन बढ़ाए अब हम नली रखेंगे यहां पर बाद में तो यह जो ह जल्दी से उसको लेकर आएंगे तो क्या इतना मिट्टी लगने के बाद 6 दिन मोटर बंद करने के बाद यहां सुख जाएगा और हम 6 दिन कभी बंद करेंगे ही नहीं तो मतलब हमारी जड़े हमेशा कीचड में रहेगी तो वादा क्वालिटी साइनिंग लंबी दूर चलने वाला बंच नहीं मिलेगा जो केला मिलेगा वह कम डियूरेशन तई करने वाला मिलेगा अगर आज हमारे हैं से कटा तो वह दस दिन बारा दिन सर्वाइव नहीं करेगा वह पांच दिन के अंदर खराब होना चलो एक सबसे बड़ा यह कारण है इसलिए गठान का रेट मिलता नहीं है कि रेट हमें चाहिए बरबर तो उसका में रिजन क्या हुआ कि हमें गड़े में लगाना बंद करना है जो कंद है उसके नीचे 6 इंचे तक का वह खाता है अगर उसके उपर मिट्टी डाल दी तो वह गड़े में रह पकड के लिए तो उल्टा हो जाता है मूली आ जाती उपर अब यहां पर कीचड कीचड हो गया तो यहां पर निमेटोट फंगल वाइरल की मात्रा बढ़ेगी और मूली पकड़ने का टेंशन बढ़ेगा अगर गड़े में लगा तो आपको मिट्टी लगाना अती आवश् पूरा उल्टा ही करते हैं तो मेरा जो पानी देले वाले हैं नहीं हम ड्रीप से देंगे तो इसको बस कल्टीवेशन करके बराबर कर दो जो लग चुकी मिट्टी बस खतम एक काम इसमें और करना है इसको आप एक बख्खर चला तो यहां पर क्योंकि अभी पत्ता इसका यहां इसके अंदर बख्खर आने मत देना जो आपने कल्टीवेशन किया ना वो नाली यहां करी जो पत्ते की च्छाओं आ रही है इसके अंदर नहीं जाना है यह दोनों पत्तों के बीच में इसको एक बराबर कर द तो यहां पर हवा का आवागमन चालो होगा ओधा वो अच्छा विक्षित होगा जिसकी जड़ों के पास मिट्टी पानी हवा तीनों बराबर हो तो वह अच्छे से भोजन अप्टेक करेगा सभी निउट्रिशन उटाएगा तो आगे मिट्टी लगाओ मत इसको बराबर कर यहां नाली कर दो अल्रेडी मिट्टी लगी हुई है अब मत लगाओ जदा यहादा है जो नीचे का गूदा है जो अपने देखा तर्न तर्व देखा उस कर वो तक मिट्टी चाहिए उससे उपर निचाहिए मैं एक चीज और बतलाता हूं अभी हमने देखा चे इन्ची मि पर खसक जाएगा और वह आपके वादे को क्वालिटी को साइनिंग को लेकर आएगा जब माल बिखेगा तो व्यापरी डिमांड करेंगा क्योंकि यह न्यूट्रिशन ज्यादा से ज्यादा उठाएगा इसमें मेरे हिसाब से मिट्टी अब नहीं लगना चाहिए और यह अवस्था भी खतम हो गई है अल्रेडी ज्यादा गड़ चुका है यह गठानी रॉंग सिलेक्शन हो गया गठान का वह भी रॉंग सिलेक्शन इसमें उत्पाधन कम आएगा जितना साइज बड़ा उतना उम्र वाला हम पोधा लेके हैं जितना साइज छोटा उसका बच्पना है हमारे यहां सेट होकर के वह उम्र लेगा तो वह थोड़ा सा उम्र जादा लेगा लेकिन बंच बड़ा देगा लंबा देगा और बजन सब्सेट होने में प्रमिने शन्न उता परकुण समय तो आपको और धुरब सब्सक्राइब हर सब्सक्राइब और हमने मैं लेना है 200-300 ग्राम के भीच मिश्वार steak 300 कुछ बड़ो 200-400 के बीच में वो जो कंद लिया आपने वो पांच से छे पत्ते धिया हुआ रहेगा जैसा टीशू का पोधा आता है छे पत्ते वाला मतला आपने टीशू लगाया आपको पोधा खरीदने के आउशकता नहीं है यह बेस्ट बनेगा लेकिन उसका सिलेक्शन और हंड्रेड जर्मिनेशन यह सारी चीज होना चीज़ए तो पर्फेक्ट रहेगा तो अब अब लगबक पाज बाज वर रहे हैं गल्लत है यह साइज भी इत्ते हुआ ना शार्त में 5-7 कम से कम है मैं अंदर का बोल रहा हूं कम से कम से जादा लो तो टीशू में लगता है कंद में भी इसमें भी इस अगर खिल ने को है तो टीशू खरीदो पेसा अगर खिलने को कम है तो कंद में प्रेक्टिस करो उसे हम एक्सपोर्ट करेंगे उसे माधर डेरी में ले जाएंगे कि टिशू और कंद में एक ही फर्क है कि टिशू एक साथ आएगा फ्लावरिंग युनिफॉर्म लिटी रहेगी और कंद अगर हमारा सिलेक्शन सही नहीं हुआ तो आगे पीछे फ्लावर आएगा तो गाड़ी भरने में दिक्कत आएगा इसके अलावा कोई प्रॉब्लम नह आपका सहीं फिल्ड सिलेक्शन है और सहीं कंद आ रहा है तो आपको टीशू की आउशकता नहीं उसके पीछे मेरी पूरी रहे भी आप देखो के कुछ मेरी कंद की कारिशाला भी है और आज अपन कुछ टच करेंगे कंद को आज की पार्ट शाला में आज कंद पे ज्याद करते हो जुन जुलाई फागस्त नवती बोलते हैं तो कंद बाग उसमें फरक रहता है हमारे इदर तो 90 अभी कंद लगाते है नवट टक के अपले कड़े कंद बागज है जाला कंद बाग इसमें बहुत कम टीशू थोड़ा कम लगा थे टीशू नहीं कर पाते ना इसलिए अच्छा है लेकिन उसको सही तरीके से किया तो टीशू आगे निकलेगा गलत किया तो पीछे रहे जाएगा फिर व्यापारी इस शेत्र को प्रभावित करेंगे कि यह कंद वाला है और से मालनी मिलका रहा है अजार निकालना मदर प्लैंट अजे अजार निकालना उसमें से पांसो है सिलेक्ट करना उसकी पूरी रेसेपी बताऊंगा मैं किसे करन प्रेंगे इसको मिट्टी विट्टी मत लगाओ कि कि आपकी साइड अजे फतकी बा मनी कि इसकी गेब बना चेहिए जोड़ेयों नूपनानी चाहिए पत्तो का डिफेर्स पत्तो का डिफेरंस сдंडा सिर्थ उसका बलत जेंकना रहा कि अले सिर्थ और तर अ बननाचे पानाचे इस वह पर्णुखा बल्लुकाः बननाचे इस बीस सोगी है